श्री हरिवंश, श्री राधा वल्लभ श्री हरिवंश। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। श्री राधा गोपी प्रेम भगवान श्री राधा वल्लभ की अत्यंत निगूढ़ परम पावन लीला का एक महत्वपूर्ण स्वरूप है ही। इसमें आध्यात्मिक साधना का बहुत ऊंचा आदर्श प्राप्त होता है। इस ऊंचाई तक पहुंचने के लिए साधक को निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। इन बातों को ध्यान से सुनिए और जीवन में उतारने का प्रयास करिए, तभी आप राधा गोपी प्रेम की प्राप्ति कर सकते हो, राधा माधव के चरणों की प्राप्ति कर सकते हो। सबसे पहली बात, एक साधक को, भक्त को जीवन का परम का चरम और परम लक्ष्य एकमात्र भगवत प्रेम और भगवत प्राप्ति ही होनी चाहिए। जब तक भगवत प्रेम और भगवत प्राप्ति का लक्ष्य नहीं सुदृढ़ होगा, तब तक आपका मार्ग सही दिशा में बन नहीं पाएगा। आपका लक्ष्य निश्चित हो गया तो आप बहुत तेजी से अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते जाओगे। आपने लक्ष्य बना लिया वास्तव में कि मुझे भगवत प्राप्ति करनी है, भगवत प्रेम प्राप्त करना है, और योग गुरु के सानिध्य में उनकी आज्ञा के अनुसार आप चल रहे हो तो बहुत शीघ्र आपको परिणाम दिखने लगेगा। तो जीवन का लक्ष्य हमें सुदृढ़ कर लेना है। संसार की प्राप्ति न करके भगवत प्राप्ति प्राथमिक लक्ष्य होना चाहिए। सबसे पहला लक्ष्य यही होना चाहिए। गौण लक्ष्य आपके जो भी हों, संसार की, आपके शरीर की जो भी इच्छाएं हैं उसकी पूर्ति में आप करिए, परंतु प्राथमिक लक्ष्य भगवत प्राप्ति होनी चाहिए। दूसरा, बुद्धि केवल भगवान के ही विचार करे। भगवान का जितना चिंतन होगा उतना बुद्धि पवित्र होगी, मन पवित्र होगा। जीवन को निरंतर निश्चित रूप से भगवान की ओर लगाती रहे आपकी बुद्धि, ऐसा हमें करना है। अभ्यास ही होगा। जब तक आप अभ्यास सुदृढ़ कर, करोगे नहीं तब तक बुद्धि आपका सही जगह नहीं लगेगी। आपका बुद्धि, मन, ये सब मिलकर आपका उद्धार भी कर सकते हैं और विनाश भी कर सकते हैं। आपके मन में विचार आया कि संसार की किसी वस्तु पदार्थ की प्राप्ति की जाए और बुद्धि ने सहयोग किया, बुद्धि ने आपका सहयोग किया और आपकी शरीर की ज्ञानेंद्रिय कर्मेंद्रियां मिलकर वह चेष्टा कर देती हैं, तो संसार की वस्तु प्राप्ति के लिए आप आगे बढ़ते हो। वही चाह जब भगवत प्राप्ति के लिए हो जाती है, बुद्धि और मन भगवान में लग जाता है, भगवान के रूप लीला धाम में लगता है, निरंतर उनका चिंतन करता है, तो आप के शरीर के सभी ज्ञानेंद्रिय कर्मेंद्रिय भगवत प्राप्ति की ओर लगती हैं, भगवत सेवा की ओर लगती हैं। तो आपको की बुद्धि पवित्र, मन पवित्र हो जाता है, निर्मल हो जाता है। इस निर्मल मन में, निर्मल हृदय में ही भगवान का वास होता है। तो बुद्धि को भगवान के विचार में ही लगाना है, चिंतन में ही लगाना है। तीसरी महत्वपूर्ण बात है, मन नित्य निरंतर भगवान के ही नाम रूप लीला गुण के महत्व के मंगलमय स्मरण में लगातार डूबा रहे। मन की भी बात अभी कह दी गई है, तो मन और बुद्धि निरंतर नित्य भगवान के नाम रूप लीला गुरु आदेश का पालन करने में लगना चाहिए। चौथी महत्वपूर्ण बात, आपकी समस्त इंद्रियां, हाथ हो गया, पैर हो गए, आंखें हो गई, आपकी जवान हो गई, भगवत विषयों को ही ग्रहण करे और उसी को ही बोले। जैसे आप भोजन पा रहे हो तो भगवत अर्पित करके पाओगे तो आपके मुख की सार्थकता होगी। आपके मुख की सार्थकता तब होगी जब आप भगवान के नाम का कीर्तन करोगे, तेजी से भगवान का नाम लोगे। आपके हाथों की सार्थकता तब होगी जब आप भगवान के हाथों से सेवा करोगे, धाम की सेवा करोगे, संत गुरुजनों की सेवा करोगे, प्रकट सेवा करोगे। कान की सेवा भगवान की कथा सुनना, भगवान के नाम को सुनना आदि आदि में होगी। वहीं त्वचा की जो सेवा है वह भगवान के ही प्रसाद को ग्रहण करे। जैसे आप इत्र लगा रहे हो तो भगवान का अर्पित किया हुआ इत्र अपने त्वचा में लगाइए, ये प्रसाद आपके त्वचा को पवित्र करेगा। तो इस तरह समस्त इंद्रियों को भगवत विषयों में ही लगाना चाहिए, भगवत विषयों को ग्रहण करना चाहिए समस्त इंद्रियों को। वहीं पांचवी बात, जीवन का प्रत्येक क्षण, प्रत्येक पदार्थ, प्रत्येक संबंध, प्रत्येक परिस्थिति, प्रत्येक विचार और प्रत्येक कार्य केवल और केवल भगवान से ही संबंधित हों। सभी कर्म भगवान को अर्पित कर दीजिए, भगवत सेवा मान के अपने परिजनों की सेवा करिए, इससे परिजन भी खुश रहेंगे, आनंदित रहेंगे और आपका भी कार्य होता रहेगा। और सामने वाले को सुख देने की भावना से सेवा करिए, कुछ लेने की भावना से नहीं करेंगे। अगर कुछ लेने की भावना से सेवा करेंगे तो वो काम विषयी हो जाएगा आपका। वहीं जब सुख देने की भावना से करेंगे तो सामने वाला एकदम प्रसन्न हो जाएगा और आपका जो यह प्रेम है, यह ममता आपको बांधेगी नहीं, यह प्रेम आपको बांधेगा नहीं, संसार से नहीं बंधोगे आप, क्योंकि आप किसी को सुख देने की भावना से कर रहे हो ना। वहीं जब आप भगवान को सुख देने की भावना से कार्य करोगे तो यह भगवत प्रेम बहुत उच्च कोटि का होगा और आपके जीवन में आध्यात्मिक निखार को उत्पन्न करेगा। वहीं छठी बात है, चित्त भूमि से क्षण भर भी भगवान से न हटे। आपका जो चित्त है वो भगवान से कभी न हटे। नित्य नई उमंग, नई नवीन उत्साह के साथ भगवान के नाम का, भगवान की कथा का स्मरण करना, सुनना आदि चाहिए। मतलब आपका चित्त भगवान से कभी नहीं हटना चाहिए। सातवीं बात है, सारी आसक्ति आपकी, सारी ममता केवल एकमात्र भगवान में ही हो जाए और मन में केवल भगवत स्मरण, भगवत सेवा की ही विशुद्ध कामना, लालसा रहे। और यह लालसा, यह कामना, भगवत सेवा हमेशा बढ़ती रहनी चाहिए। यह बहुत उत्तम बात है। वहीं आठवीं महत्वपूर्ण बात है, जीवन में कभी राग द्वेष नहीं होना चाहिए। द्वंद्वातीत स्थिति की बात की जा रही है, इसमें हमें राग द्वेष नहीं करना है। किसी से भी कोई अनुकूल कर रहा है तो उसे राग नहीं कर लेना है और कोई प्रतिकूल व्यवहार कर रहा है तो उसे द्वेष नहीं करना है। भोग, ममता, कामना, मान, अभिमान, शोक, सुख दुख, भय, संदेह से सर्वथा हमें रहित हो जाना है। तो यह कैसे होगा? नित्य भगवान का चिंतन करो, भगवान का चौबीसों घंटा अखंड स्मरण बना रहे तो इस तरह के विकार आपके जीवन से हट जाएंगे। अगली बात है कि प्रत्येक परिस्थिति में भगवान की कृपा और प्रीति से पूर्ण मंगल विधान से, दर्शन से अनुकूलता, आनंद का अनुभव होना चाहिए। अर्थात भगवान की कृपा का आप मंगल दर्शन करिए कि आपके जीवन में भगवान की कृपा ही कृपा है। सबसे बड़ी कृपा तो आपको मनुष्य देह तन प्राप्त हो गया, जो कि बहुत दुर्लभ है। भगवान की कृपा से यह प्राप्त हुआ है। वहीं आपको satsang मिल रहा है। satsang भी बहुत विशेष लोगों को भगवान की कृपा से ही प्राप्त होता है। बिनु satsang विवेक न होई, राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। तो ये कृपा से ही आपको satsang मिला। अब satsang मिला, आपको मनुष्य देह मिला, satsang मिला, धाम का भी आपका आश्रय और वास भी हो गया है। धाम से भी प्रेम हो गया, धामी से प्रेम हो गया, भगवान से प्रेम हो गया, satsang मिल रहा है। तो हमें मार्ग पर चलना है इसको, और यह सब भगवान की कृपा से हो रहा है। आपका जो भी जीवन का कार्य हो रहा है सब भगवान की कृपा से हो रहा है। इसे भगवान की कृपा को मानकर आपको इसका आनंद लेना है, इसकी अनुकूलता को आप प्राप्त करके भगवान को धन्यवाद करना है। वहीं जीवन अगला है, जीवन सदा विनय, विनम्र, संयम, नियम पूर्ण, सदाचार पूर्ण, सदा सर्वत्र भगवत शांति सुख का अनुभव कराने वाला होना चाहिए। नियम नहीं होंगे तो किसी प्रकार आप कुछ नहीं कर सकते। जैसे सोने का नियम कब है, जागने का नियम कब खाना है, कब आपको भगवान के नाम में डूबना है, कब कथा करनी है, कब कथा सुननी है, इस तरह का एक नियम बना होता है हर साधक के, एक भक्त के जीवन में, तो उस नियम का पालन करना चाहिए। वहीं संयम के साथ रहना चाहिए। मन इंद्रियों पर संयम तो बहुत आवश्यक है। सदाचार पूर्ण रहना चाहिए, सबके साथ सब अच्छा व्यवहार करना चाहिए, सहज रहना चाहिए।